हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं पंकज अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे कि L.C.M और एचसीएफ क्या होता है। चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम लोग स्टडी करेंगे L.C.M यानी कि लघुत्तम समापवर्त क्या होता है और एचसीएफ यानी कि महत्तम समापवर्तक क्या होता है। और इसमें हम और ये भी सीखेंगे कि जैसे अगर हमारे पास कोई भिन्न दी गई हो तो उस भिन्न का हम लोग L.C.M और एचसीएफ कैसे निकालते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग स्टडी करेंगे L.C.M क्या होता है। सबसे पहले हम लोग स्टडी करेंगे L.C.M क्या होता है। चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग स्टडी करेंगे लघुत्तम समापवर्त। क्या स्टडी करेंगे? लघुत्तम समापवर्त। और अगर इंग्लिश की बात करें, इसे हम लोग इंग्लिश में लीस्ट कॉमन मल्टीपल कहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं लीस्ट का मतलब, लघुत्तम का मतलब आप लोगों को पता ही होगा क्या होता है। तो हम लोग समझते हैं समापवर्त यानी कि कॉमन मल्टीपल क्या होता है। ठीक है, आप लोग समझिए समापवर्त क्या होता है। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि समापवर्त की डेफिनेशन क्या है। चलिए इसको हम लोग एक एग्जांपल से समझते हैं। आप लोग समझिए, जैसे कि हमारे पास कोई नंबर है थ्री और फाइव सिक्स। समझिए हमारे पास कोई नंबर थ्री है, कोई नंबर फाइव है, कोई नंबर सिक्स। हमने ऐसा एक एग्जाम्पल के लिए लिया। चलिए अब हम थ्री के मल्टीपल लिखते हैं। हम थ्री के मल्टीपल लिखते हैं, हम थ्री के अपवर्त लिखते हैं। चलिए लिखते हैं इसको। थ्री का अपवर्त लिखने का मतलब है थ्री का मल्टीपल लिखिए। जैसे थ्री का मल्टीपल क्या हो गया, थ्री का मल्टीपल थ्री खुद है। और अगर हम बात करें सिक्स की, नाइन, इसी तरह से twelve, fifteen, eighteen, twenty one, twenty four, twenty seven, thirty, thirty three, thirty six, thirty nine, thirty nine, forty two, forty five, forty eight, fifty one, fifty four, fifty seven, sixty. इस तरह से हमने कुछ थ्री के मल्टीपल लिखे। इस तरह से और भी हो सकते हैं। ठीक है, चलिए हमने फाइव का मल्टीपल लिखना है। Five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five, fifty, fifty five, sixty. इस तरह से हमने फाइव के मल्टीपल लिखे, यानी कि फाइव के हमने अपवर्त लिखे। चलिए हम लोग सिक्स के देखते हैं। Six, twelve, eighteen, twenty four, thirty, थर्टी और थर्टी सिक्स। हमने लिखा कितना? Thirty, thirty six, forty two, forty eight, fifty four, sixty. अब मैंने, मैंने इसको इस क्यों लिखा समझिए। हमने यहाँ पर थ्री के मल्टीपल लिखे, फाइव के मल्टीपल लिखे, सिक्स के मल्टीपल लिखे। तो यहाँ हमारा समझने का पर्पज क्या है कि मल्टीपल क्या होता है। सबसे पहले हम लोगों ने इसको सीखा मल्टीपल क्या होता है। अब हम लोग देखते हैं कॉमन मल्टीपल क्या होता है। जैसे इसमें देखिए कॉमन क्या है, इन तीनों में देखिए कॉमन क्या है। देखिए यहाँ पे कॉमन हमको दिख रहा है थर्टी, ठीक है, यहाँ पे थर्टी, यहाँ पर भी थर्टी और यहाँ पर भी थर्टी। अगर तीनों नंबरों में हम लोग देखें तो हमको कॉमन में थर्टी मिल रहा है, ठीक है। कॉमन क्या मिल रहा है? थर्टी। और ये है क्या? ये मल्टीपल है, ये थ्री का मल्टीपल है पूरा, ये फाइव के मल्टीपल है और ये सिक्स के मल्टीपल है और कॉमन हमको मिल रहा है थर्टी। अब देखिए अगर इसमें देखें तो यहाँ पर भी सिक्सटी, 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 ये भी कॉमन है, ये भी कॉमन मल्टीपल है थ्री फाइव सिक्स के। अगर हम इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाते जाएं तो हमको नाइन्टी मिलेगा, इसको आगे बढ़ाते जाएंगे तो नाइन्टी मिलेगा और इसके, इसको भी आगे बढ़ाएंगे तो हमें नाइन्टी मिलेगा। ये नाइन्टी भी इसका कॉमन मल्टीपल होगा। इसी तरह से हम आगे और बढ़ाएंगे तो हमको कॉमन मल्टीपल मिलेंगे। तो हम लोग यहाँ से डेफिनेशन समझते हैं कि L.C.M क्या होता है, यानी कि जो लीस्ट कॉमन मल्टीपल होता है वो क्या होता है। तो इसमें देखिए, इसमें देखिए कॉमन मल्टीपल है ना, थर्टी, सिक्सटी, नाइन्टी, किसका कॉमन मल्टीपल है? थ्री का, फाइव का, सिक्स का। तो हमें बताना क्या है कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल कौन सा है ना। तो इनमें देखिए थ्री, सिक्सटी, नाइन्टी में सबसे छोटा कौन है? थ्री, नाइन्टी और सिक्सटी में सबसे छोटा कौन है? तो जाहिर सी बात है थर्टी, थर्टी सबसे छोटा नंबर है और इन सबका कॉमन मल्टीपल भी है। तो ये लीस्ट हो गया, इन तीनों का कॉमन मल्टीपल है ही, ये लीस्ट भी है, थर्टी लीस्ट है और इन तीनों का कॉमन मल्टीपल है, इसलिए क्या हो गया लीस्ट कॉमन मल्टीपल इसका क्या हो गया थर्टी। अगर हम थ्री फाइव सिक्स के कॉमन मल्टीपल की बात करें, अगर हम थ्री फाइव सिक्स के L.C.M की बात करें तो थ्री फाइव सिक्स का L.C.M क्या हो गया थर्टी, ठीक है।
इस तरह से आप लोगों ने समझा। अब जैसे मान लीजिए हमने ये दो नंबर लिए, देखिए कॉमन मल्टीपल हम कॉमन मल्टीपल निकालने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए कम से कम हमें दो संख्याओं की आवश्यकता होगी। अब अगर हम मान लीजिए इसके कॉमन मल्टीपल की बात करें तो केवल समझिए हमारे पास नंबर थ्री और फाइव अगर है तो थ्री और फाइव का L.C.M(ल.स. क्या हो जाएगा? देखिए इसमें क्या है, इसमें भी फिफ्टी, इसके मल्टीपल लिख लेते हैं पहले, समझिए थ्री हो गया, सिक्स हो गया, नाइन हो गया, ट्वेल्व हो गया, फिफ्टीन हो गया, ऐसे जाएगा, एट्टीन हो जाएगा। एट्टीन के बाद अगर हम देखें हमारे पास वैल्यू ट्वेंटी वन हो जाएगी, ट्वेंटी फोर हो जाएगा और ट्वेंटी सेवन, थर्टी, इस तरह से और आगे जा सकता है। अगर हम फाइव के मल्टीपल की बात करें, अगर हम फाइव के मल्टीपल लिखें तो फाइव का मल्टीपल हमारे पास क्या हो जाएगा, five, ten, fifteen, eighteen, twenty one, twenty four, twenty seven, thirty. अब अगर हमें थ्री और फाइव के कॉमन मल्टीपल बताने हो तो आप लोग क्या बताओगे बताइए। थ्री और फाइव का कॉमन मल्टीपल क्या है? देखिए यहाँ पर फिफ्टीन है, यहाँ पर फिफ्टीन है और यहाँ पर थर्टी है, यहाँ पर थर्टी है। तो थ्री और फाइव का कॉमन मल्टीपल क्या है? फिफ्टीन है, फिफ्टीन है, थर्टी है, थर्टी है, यानी कि इन दोनों में कॉमन कौन है? फिफ्टीन, थर्टी। तो इन दोनों का जो कॉमन मल्टीपल है वो फिफ्टीन और थर्टी है। अब अगर हमें लीस्ट कॉमन मल्टीपल बताना हो तो इसका जो लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या होगा? थ्री और फाइव का लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि कॉमन मल्टीपल में जो सबसे छोटा होता है, जो सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल होता है वही लीस्ट कॉमन मल्टीपल होता है। तो यहाँ पे L.C.M(ल.स. थ्री फाइव, थ्री फाइव का L.C.M(ल.स. क्या हो गया? थ्री फाइव का L.C.M(ल.स. हमारा फिफ्टीन हो गया। इस तरह से हम L.C.M(ल.स. को कैलकुलेट करते हैं। हमने डेफिनेशन जानी समापवर्त क्या होता है, यानी कि कॉमन मल्टीपल, और हमने यहाँ पर कुछ संख्याएं ली और हमने उनका कॉमन मल्टीपल निकाला। उसके बाद हमने समझा कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या होता है। चलिए अब हम लोग कुछ संख्याओं के कॉमन मल्टीपल निकालते हैं। कॉमन मल्टीपल को निकालने के हमारे पास दो विधियां हैं। एक तो हम लोग भाग विधि का यूज़ करते हैं और दूसरी गुणनखंड विधि का यूज़ करते हैं। कितने तरह की विधियों का यूज़ किया जाता है? दो तरह की।